हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं सुनील Anand sir एक बार फिर आपकी मैट्रिक बोर्ड एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए क्लास टेंथ हिस्ट्री के कुछ बहुत ही अति महत्वपूर्ण short and long answer type questions आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। आप यकीन मानिए ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो आप अंत तक हमारे साथ बने रहें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। ये मॉडल टेस्ट, मॉडल पेपर जो बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है उसके क्वेश्चन आंसर हैं। हम हर क्वेश्चंस के जवाब को भी डिस्कस करते जाएँगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रूसी क्रांति का मार्क्सवाद पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका उत्तर है, मार्क्स मानता था कि रूस में क्रांति होने का एकमात्र तरीका यह है कि देश तेजी से विकास, आर्थिक विकास के दौर से गुजरे। इससे एक बड़ा श्रमिक वर्ग तैयार होगा जो तब जारशाही के शासन को उखाड़ फेंकने की स्थिति में होगा। तो मार्क्स के इन विचारों का रूसी क्रांति पर बहुत असर पड़ा और जो मजदूर वर्ग थे उन्होंने इसमें बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, यूटोपियन समाजवादी विचारधारा क्या है? इसके आंसर हैं, कार्ल मार्क्स 1818 से अठारह के साथ ही एंजल्स ने अपने पूर्व प्रचलित समाजवादी विचारों को कल्पना लोकीय समाजवाद यानी यूरोपियन सोशलिज्म का नाम दिया था। इन विचारों का आधार भौतिक और वैज्ञानिक नहीं, नैतिक था। इनके विचारक ध्येय की प्राप्ति के सुधारवादी साधनों में विश्वास करते थे और भावी समाज की विस्तृत परंतु अवास्तविक कल्पना करते थे। तो जितने भी समाजवादी विचारधारा के लोग थे जो मार्क्स से पहले हुए थे, उनको यूटोपियन समाजवादी कहा जाता है और उनके विचारधारा को विचारधारा को यूटोपियन समाजवादी विचारधारा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, खिलाफत आंदोलन का क्या कारण था? आंसर है, खिलाफत आंदोलन 1919 से 1922 के मध्य भारत में मुख्य रूप से मुस्लिम बहुसंख्यक वर्ग के द्वारा चलाया गया राजनीतिक धार्मिक आंदोलन था। इस आंदोलन का उद्देश्य मुस्लिमों के मुखिया माने जाने वाले टर्की के खलीफा के पद की पुनः स्थापना कराने के लिए ब्रिटिश सरकार पर दबाव डालना था। जी हाँ, तो अली बंधुओं शौकत अली और मोहम्मद अली के द्वारा ये आंदोलन शुरू किया गया था और महात्मा गांधी ने इस आंदोलन को अपना समर्थन भी दिया था, क्योंकि वो चाहते थे कि हिंदू और मुस्लिम दोनों ही राष्ट्रीय आंदोलन के हिस्सा बने।
तो ये जो आंसर इसमें लिखा हुआ है आप इसी को नोट करेंगे, चूँकि ये क्वेश्चन सिर्फ दो नंबर वाले हैं, लघु उत्तरीय हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप जितना इसमें हमने लिखा है, जितना इसमें दिया हुआ है आप उसी को लिखेंगे। तो एक बार फिर अगर कोई इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर लें। और साथ साथ क्वेश्चन नंबर फोर है, जर्मनी के एकीकरण की मुख्य बाधाएँ क्या थी? ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, तो इसके तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में ही हम इसके जवाब आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो जर्मन एकीकरण में मुख्य बाधाएँ जर्मन राजकुमारों और प्रशिया के प्रति आक्रोश था। धार्मिक और आर्थिक मतभेदों के साथ साथ प्रशिया के बारे में संदेह ने जर्मन राज्यों राज्यों को विभाजित रखा। ऑस्ट्रिया की ताकत और राष्ट्रवादियों के विभिन्न उद्देश्यों ने भी एकीकरण को असंभव बना दिया था। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, Gandhi Irwin pact क्या था? What is Gandhi Irwin pact? पाँच मार्च 1931 ईस्वी को हुए गांधी इरविन समझौते के तहत गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित करने तथा कांग्रेस द्वारा द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने का आश्वासन तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन को दिया गया। इस समझौते में पूर्ण स्वराज्य का उल्लेख नहीं था, जिसे कॉन्फ्रेंस कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में तय किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? इसका आंसर है ब्रेटन वुड्स का मुख्य उद्देश्य सदस्य राष्ट्रों के पुनर्निर्माण और विकास कार्यों में आर्थिक सहायता देना है। यह एक अग्रणी विकास संस्थान है जो विकासशील देशों में गरीबी से लड़ने तथा सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए ऋण, गारंटी, जोखिम प्रबंधन, उत्पादों के और विश्लेषणात्मक तथा सलाहकार सेवाओं सेवाएँ देने का काम करता है। तो ये छह क्वेश्चंस हैं जो दो नंबर के क्वेश्चन हैं और जैसा कि इसमें दिया हुआ है कि इन छः में से सिर्फ तीन क्वेश्चन के आंसर आपको देने हैं, लेकिन आप तैयारी कीजिए, ज़रूरी नहीं है कि छः क्वेश्चन इसमें से आ ही जाएं। तो अगर इनमें से तीन क्वेश्चन भी आ गए तो आपका काम बन जाता है। अब हम यहाँ पर कुछ दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखेंगे। दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन में दो क्वेश्चन होते हैं जिनमें से सिर्फ एक क्वेश्चन का आंसर लिखना होता है। तो आइए हम इन दोनों ही क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण की प्रक्रिया का संक्षेप में वर्णन करें। Brief describe the process of unification of Italy.
उत्तर, 19वीं शताब्दी के मध्य में इटली को सात अलग अलग राज्यों में विभाजित किया गया था। 1830 ईस्वी में मेजनी का इरादा इटली को एकजुट करने का था। उन्होंने जो करने का निश्चय किया था उसे पूरा करने के लिए उन्होंने यंग इटली नामक गुप्त संगठन की स्थापना की। 1831 से 1848 में एकीकरण के पूर्व प्रयासों के असफल होने के बाद इटली के राजा विक्टर एमेनुएल द्वितीय ने युद्ध के द्वारा इटली को एकजुट करने का बीड़ा उठाया। अठारह में कावोर, काउंट काबूर भी कई जगह लिखा होता है, तो अठारह ईस्वी में काबूर सार्डिनिया पीडमोंट फ्रांस के साथ बनाए गए राजनयिक संबंधों की बदौलत ऑस्ट्रिया की सेना को हराने में सफल रहे। इस गठबंधन को बनाने के लिए कूटनीति और विनम्रता आवश्यक थी। 1860 ईस्वी में सशस्त्र क्रांतिकारियों के एक समूह ने दो सिसिली साम्राज्य और इटली में भी मार्च किया और इसका नेतृत्व गैरीबाल्डी ने किया। वे उस समय क्षेत्र के प्रभारी स्पेनिश राजाओं को हराने के अपने प्रयासों में स्थानीय किसानों का समर्थन हासिल करने में सफल रहे। गैरीबाल्डी का लक्ष्य दक्षिण इटली और दो सिसिली साम्राज्य को स्पेनिश शासन से मुक्त कराना था। अठारह ईस्वी में विक्टर एमेनुएल द्वितीय को आधारिक को आधिकारिक तौर पर संयुक्त इटली के राजा के रूप में मान्यता दी गई। दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन का दूसरा इतिहास का दूसरा क्वेश्चन है, प्रथम प्रथम विश्व युद्ध ने भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में किस प्रकार सहायता की, वर्णन करें। आंसर है, पहला विश्व युद्ध जहाँ मानवता के विनाश के लिए विनाश का कारण बना, वहीं इसके कारण राष्ट्रवाद को भी बल मिला। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में प्रथम विश्व युद्ध के योगदान का वर्णन इस प्रकार है। करों में वृद्धि। विश्व युद्ध के कारण एकाएक रक्षा व्यय बढ़ गया। इस खर्च को पूरा करने के लिए सरकारों ने करों में वृद्धि कर दी। इसके अतिरिक्त सीमा शुल्क को भी बढ़ा दिया गया। आय कर के रूप में नया कर भी लगा दिया गया। इससे जनता में रोष फैल गया, जिसने राष्ट्रवाद को जन्म दिया। दूसरा, कीमतों में वृद्धि। विश्व पहले विश्व युद्ध के दौरान खाद्य पदार्थों का भारी अभाव हो गया था। फलस्वरूप कीमतें लगभग दोगुनी हो गई थी। आम आदमी का जीवन कष्टमय हो गया। अतः लोग विदेशी शासन से मुक्ति के बारे में सोचने लगे। यह बाद में राष्ट्रीय आंदोलन का आधार बनी। थर्ड, सिपाहियों की जबरन भर्ती। विश्व युद्ध में अत्यधिक सैनिकों के मरने के कारण सरकार को अधिक से अधिक सैनिकों की आवश्यकता थी। अतः गांवों से नौजवानों को जबरदस्ती सेना सेना में भर्ती किया गया। इससे ग्रामीण क्षेत्रों में सरकार के प्रति विशेष रोष था।
चौथा, भारतीय उद्योगपतियों का रोष। भारत में अब विदेशी पूंजी बड़े पैमाने पर लगाई जाने लगी। भारतीय उद्योगपति चाहते थे कि सरकार आयातों पर भारी कस्टम ड्यूटी लगाकर तथा उन्हें सहायता देकर उद्योगों को सुरक्षा प्रदान करें। अब उन्हें भी आभास होने लगा कि केवल एक दृढ़ राष्ट्रवादी आंदोलन, एक दृढ़, गलत लिखा हुआ है यहाँ पर, एक दृढ़ राष्ट्रवादी आंदोलन तथा एक स्वाधीन भारतीय सरकार के द्वारा ही सुरक्षा के लक्ष्य को प्राप्त किया जा, किए जा सकते हैं। तो ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आंसर। इसका एक सौ और भी हम वीडियो बनाएँगे जिसमें लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चंस होंगे, और उसके बाद मैं कह सकूँगा कि आपको जितनी ज़रूरत है उतने क्वेश्चंस के आंसर आप लिख सकते हैं और उससे क्वेश्चंस आएँगे। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हैं, आप इसे अवश्य देखें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.